हेलो एवरीबॉडी, मैं doctor Taufiq Hussain, associate professor in higher education. आज हम विश्व की महानतम और प्राचीनतम जो सभ्यता है, हड़प्पा सभ्यता है, उसके विषय में चर्चा करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि हड़प्पा सभ्यता को सिंधु घाटी सभ्यता <coughs> और सिंधु सरस्वती सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। इस सभ्यता को सिंधु सभ्यता इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस सभ्यता के जो प्रारंभिक स्थल हैं वो सिंधु नदी और उसकी सहायक नदियों के तट पे मिले, इसलिए इस सभ्यता को सिंधु सभ्यता कहा गया। लेकिन बाद में जब उत्खनन कार्य जारी हुआ, आगे बढ़ा, तो ऐसी स्थिति में इस सभ्यता के अनेक स्थल हैं वो उसका सिंधु नदी से कोई ताल्लुक नहीं था और वो अन्य स्थल पर मिलते हैं। तो ऐसी स्थिति में पुरातत्वविदों ने ये निर्णय लिया कि यदि कोई भी सभ्यता नई प्रकाश में आती है तो ऐसी स्थिति में उस सभ्यता का नामांकन, उस सभ्यता का जो प्रथम स्थल जो अस्तित्व में आता है उसके आधार पर उस सभ्यता का नामांकन कर दिया जाए। और इस संदर्भ में सिंधु सभ्यता का जो प्रारंभिक स्थल है वो हड़प्पा नामक स्थल है, वो सर्वप्रथम प्रकाश में आया, जिसके आगे हम विस्तार से चर्चा करेंगे। इस आधार पर इस सभ्यता का नाम है वो हड़प्पा सभ्यता रख दिया गया। इस सभ्यता के जो अधिकांश स्थल हैं वो सिंधु और सरस्वती नदी के तट पर मिलते हैं, इसलिए इस सभ्यता को सिंधु सरस्वती सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। तो ये सभ्यता सिंधु सभ्यता या सिंधु घाटी सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता और सिंधु सरस्वती सभ्यता के नाम से जानी जाती है। जैसा कि आप जानते हैं कि सिंधु सभ्यता प्राचीन विश्व की एक कांस्य युगीन सभ्यता के नाम से जानी जाती है, क्योंकि इसके समकालीन जो मिस्र और मेसोपोटामिया की जो सभ्यता है वो हमें मिलती हैं। लेकिन जब मिस्र और मेसोपोटामिया की जो सभ्यता है उससे भी अधिक क्षेत्र के अंदर है ये फैली हुई थी, ये इस, ये, इस, इसका विस्तार है वो मिस्र और मेसोपोटामिया की सभ्यता से कहीं गुना ज़्यादा है, वो हमें देखने को मिलता है। तो इसलिए हमारे सामने ये प्रश्न उठता है कि इस सभ्यता का जब हम यदि हम भौगोलिक विस्तार की हम यदि हम चर्चा करें तो ये सभ्यता कश्मीर के अंदर जो मांदा से लेकर के है वो दक्षिण के अंदर है, वो महाराष्ट्र के दाइमाबाद तक और उत्तर के अंदर यूपी के आलमगीरपुर से लेकर के दक्षिण के अंदर पश्चिम में जो बलूचिस्तान के मकरान समुद्र तट तक विस्तृत थी। अर्थात ये जो सभ्यता है इसमें भारत, पाकिस्तान और अफगानिस्तान जो तत्कालीन जो समय में जो जो इन तीन देशों के अंदर ये फैली हुई थी। अफगानिस्तान है, बलूचिस्तान है, अब सिंध की बात करें, अविभक्त पंजाब की बात करें, हरियाणा, जम्मू कश्मीर, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और गुजरात और महाराष्ट्र, इन क्षेत्रों के अंदर ही फैली हुई थी। तो ये जो सभ्यता है वो उसमें ये एक विस्तृत क्षेत्र के अंदर वो फैली हुई थी। इतने बड़े विस्तृत क्षेत्र के अंदर है वो मेसोपोटामिया और सुमेरिया सभ्यता वो हमें देखने को नहीं मिलती है। लेकिन उसके बावजूद भी इस सभ्यता इतना ज़्यादा भौगोलिक विस्तार होने के बावजूद भी उस समय जो हम कह सकते हैं कि इतना भौगोलिक विस्तार होने के के, के, के पश्चात भी ये जो सभ्यता है उसके अंदर हमें एक सांस्कृतिक एकरूपता दिखाई देती है। तो हमारे सामने प्रश्न उठता है कि इतना विस्तृत होने के पश्चात एक इसका एक साइड और दूसरे साइड के बीच बीच में एक पुरातात्विक स्थल और दूसरे पुरातात्विक स्थल के बीच के अंदर वो काफ़ी दूरी दिखाई देती है। और उस समय तत्कालीन समय में न तो संचार साधन थे और न ही एक तरह से यातायात के साधन थे। तो ऐसी स्थिति में ऐसी कौन सी बात थी, ऐसी कौन सा तत्व था जिसके कारण से इतनी बड़ी विशाल सभ्यता के अंदर भी है वो सांस्कृतिक एकरूपता है, जो सांस्कृतिक एकरूपता हमें दिखाई देती है। तो विद्वानों का मानना है कि इस समय जो जो सिंधु सभ्यता के जो लोग, हालाँकि भारतीय इतिहास की ये प्रथम नगरीय सभ्यता थी, लेकिन इसमें चरागाह संस्कृति भी थी, एक तरह से पशुपालक लो, लोग भी थे जो एक स्थान से दूसरे स्थान पर है वो गमन करते रहते थे और कुछ विशेष समय के अंदर है वो एक स्थान पर रुकते थे। तो ऐसा माना जाता है कि जो चरा, जो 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 पशुपालक लोग थे, जो जो चरावा थे, उनके कारण से है इस, इसकी जो सिंधु सभ्यता की जो जो सांस्कृतिक जो एकरूपता है वो बनी रहने के अंदर है वो महत्वपूर्ण भूमिका रही चरावा ने, क्योंकि चरावा ने जो एक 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 संस्कृति के जो तत्व हैं उसको एक एक स्थल में जो संस्कृति के तत्व है उसको दूसरे स्थल तक पहुंचाया। तो चरवा जो संस्कृति है उन्होंने सिंधु सभ्यता के जो सांस्कृतिक एकता है उसको स्थापित करने में वो महत्वपूर्ण भूमिका अदा की। दूसरी बात, हमें एक एक एक, एक सिंधु सभ्यता का अध्ययन करने से पूर्व या हड़प्पा सभ्यता के अध्ययन करने से पूर्व हमें एक बात और जान लेनी चाहिए जो आपको आगे भी इतिहास समझने में है वो आपको मदद मिलेगी कि हमारे जो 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 इतिहास में दो शब्द मिलते हैं, एक कल्चर और एक सिविलाइजेशन, एक संस्कृति और एक सभ्यता। तो संस्कृति और सभ्यता है वो एक ही एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, लेकिन एक नहीं है, दोनों अलग अलग हैं। तो एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि जो कल्चर है वो एक विशेष अवस्था को है वो इंगित करती है और सभ्यता है वो जो मानव के जो विकास है उसको अंकित करती है। तो संस्कृति हम उसको कहते हैं कि हम अपने डे टू डे लाइफ के अंदर है, हम हमें डे टू डे लाइफ की ज़िंदगी ज़िंदगी के अंदर है जो कुछ सीखते हैं और जो कुछ सीखा हमने और उसको एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जो स्थानांतरित करते हैं उसको हम संस्कृति कहते हैं। अर्थात संस्कृति हमारी जीवन शैली है जो कि हम जन्म से है वो संस्कृति नहीं होती, सुसंस्कृत नहीं होती, अपितु आपसी परिवेश है या अध्ययन अध्यापन से है हम अपना सांस्कृतिक विकास करते हैं। तो सांस्कृतिक विकास, संस्कृति से हमारा तात्पर्य हमारी जीवन शैली, हमारा रहन सहन, हमारा खान पान, हमारी लैंग्वेज, ये हमारे जो सांस्कृतिक पक्ष है उसको उजागर करते हैं और ये एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक है वो स्थानांतरित होते हैं। जहाँ तक जो संस्कृति है वो सभ्यता के स्तर पर तब पहुँचती है जब लेखन कला का आविष्कार हो जाता है, व्यापार वाणिज्य विकसित हो जाता है, शहरी जो अवस्था है, उसके अंदर जब आ जाते हैं तो ऐसी स्थिति में जो संस्कृति है वो सभ्यता में परिवर्तित हो जाती है। तो देखिए सिंधु सभ्यता है वो एक प्रकार से सिंधु जो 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 प्रारंभ के अंदर हम जो सिंधु सभ्यता की हम बात करते हैं तो ये एक सभ्यता थी, अर्थात इसमें शहरीकरण था, व्यापार वाणिज्य था, और हम ये कहें कि लेखन कला का, हालाँकि लेखन कला को हम पढ़ नहीं पाए हैं, लेकिन लेखन कला का विकास हो चुका था, अर्थात मानव एक प्रगति के स्तर पर पहुँच गया था। तो संस्कृति ने सभ्यता का रूप ले लिया था। तो संस्कृति का एक अगला चरण है दैट इज़ सभ्यता। तो सिंधु सभ्यता है वो इस मायने में हमारे लिए अध्ययन के लिए ज़रूरी है, क्योंकि विश्व के जो विभिन्न देशों के लोग हैं जिस समय है वो एक एक तरह से खाद्य संग्रह से, खाद्य संग्रह से फूड गैदरिंग से ले, से निकल करके है वो एक प्रकार से फूड प्रोडक्शन की स्थिति के अंदर है वो पहुँच गए थे, या फूड प्रोडक्शन के स्तर पर है वो वितरण कर रहे थे। उस समय हमारे यहाँ सभ्यता का विकास हो चुका था, क्योंकि हम सभ्यता का विकास हमने कर लिया था, तो हम सांस्कृतिक विकास की दृष्टि से हैं वो विश्व के अन्य देशों से हम आगे थे। तो यदि हम इस सिंधु सभ्यता का अध्ययन कर, करके हम ये समझ सकते हैं कि जो हमारे यहाँ औपनिवेशिक काल के अंदर जो अंग्रेज़ आए तो उन्होंने हमारे पर जो शासन किया, उस शासन का आधार उन्होंने ये कहा कि आप सुसंस्कृत नहीं हैं, हम भारतीय हैं, वो वो कल्चर नहीं है, यहाँ सभ्यता विकसित नहीं है। तो ऐसी स्थिति में हम उनको सुसंस्कृत करने के लिए यहाँ आए हैं, जबकि हम जो पाश्चात्य देशों के मुकाबले में हम कई हज़ार वर्ष पहले ही है वो सुसंस्कृत हो चुके हैं। ये इसकी जान, इसका, इसकी, इसकी जानकारी हमें सिंधु सभ्यता के अध्ययन से है, हमें पता चलती है। तो सिंधु सभ्यता है आज के पाँच हज़ार साल पहले जब विश्व के अनेक देश, देशों के जो लोग हैं वो खाद्य उत्पादक स्थिति में थे, वो वो एक तरह से यावारी जीवन से एक प्रकार से एक सेटल लाइफ ही उन्होंने जीना प्रारंभ किया था। उस समय हम एक विकसित सभ्यता के स्तर पर पहुँच चुके थे और जिसकी, जिसका प्रमाण हमें सिंधु सभ्यता है वो देखने को अंदर मिलता है। तो सिंधु सभ्यता है, जैसे मैंने बताया कि भारत की है वो एक विशालतम सभ्यता, या हम कहें कि तत्कालीन विश्व की एक विशालतम सभ्यता थी। तो ये जो विशालतम जो, जो सभ्यता थी, ये सभ्यता, इस ये सभ्यता है वो सबसे पहले जो प्रकाश में 1826 के अंदर जो चार्ल्स मेसन है उन्होंने इसकी ओर ध्यान आकर्षित किया। और चार्ल्स जो मेसन है उन्होंने उन्होंने यहाँ एक तरह से जो जो हड़प्पा के जो एक तरह से जो ऊँचे दीवारें थी, जो दुर्ग था, उसको उन्होंने कहा कि ये तो अलेक्जेंडर ने के द्वारा निर्मित है। अर्थात उनका मानना था कि उन्होंने जो पाश्चात्य जो पश्चिमी जो जो उपनिवेशी जो विद्वान थे वो वो भारतीय संस्कृति को अपने दृष्टिकोण से देख रहे थे और वो ये कतई स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं थे कि भारतीय हैं वो अपने खुद के बल पर है एक इस ऐसी अद्भुत सभ्यता है वो विकसित कर सकते हैं। अतः उन्होंने एक तरह से कहा कि ये तो अलेक्जेंडर है उसका निर्मित है, वो ए, के द्वारा निर्मित एक स्थल है, भारतीय ऐसा नहीं कर सकते। और लेकिन उसके बाद के अंदर जब इस सभ्यता जो उन्नीस सौ उन्नीसवीं शताब्दी के बीसवीं शताब्दी के जो प्रारंभ में इस सभ्यता के जो विभिन्न स्थलों का जो उत्खनन किया गया, 1920 में माधव स्वरूप वत्स और दयाराम साहनी के नेतृत्व में जब हड़प्पा नामक स्थल जब प्रकाश में आया और उसके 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 बाद में जो मोहनजोदड़ो नामक जो स्थल प्रकाश में आया, तो उसके बाद में किस तरह से जो सर जॉन मार्शल ने उसने घोषणा की कि भारत के अंदर एक विकसित सभ्यता है, वो दबी पड़ी है। तो ऐसी स्थिति के अंदर अब जो जो क्योंकि प्रारंभिक जो उत्खनन है, क्योंकि हमारे यहाँ उपनिवेशिक शासन था और जो ब्रिटिशर्स है उन्होंने उत्खनन भारतीय सभ्यता को जो प्रकाश में लाने लाने का प्रयास किया, लेकिन जब भारतीय सभ्यता प्रकाश में आई तो विश्व के अंदर एक खलबली मच गई कि भारत के अंदर एक विकसित सभ्यता है वो दबी पड़ी है। तो एक तरह से हम एक एक तरह से सिंधु सभ्यता को हम भारत की प्रथम नगरीय क्रांति हम कह सकते हैं कि भारत का जो प्रथम अर्बन रेवोल्यूशन है, जो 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 नगरीकरण है, प्रथम नगरीय क्रांति है, वो सिंधु सभ्यता से हमें देखने को मिलती है। तो क्योंकि इसमें हमें विभिन्न प्रकार के नगर हैं, उनके जो अवशेष है वो मिलते हैं, जिसकी चर्चा हम अलग से है वो हम करेंगे। तो हमारे सामने सबसे पहले प्रश्न ये उठता है कि ये जो सभ्यता है, जो हड़प्पा सभ्यता जिसको कहते हैं या जिसको सिंधु सभ्यता इसको कहते हैं, जो तो ये जो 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 सभ्यता है उसको जैसे मैंने बताया कि 1826 में चार्ल्स मेसन है उसने ध्यान आकर्षित किया, लेकिन कोई उत्खनन कार्य नहीं हुआ। और लेकिन अठारह सौ छप्पन में जब कराची और लाहौर के बीच में <clears throat> जब रेलवे लाइन जो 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 बिछाई जा रही थी, तो उस समय जॉन बर्टन और विलियम बर्टन है उन्होंने यहाँ एक विकसित सभ्यता होने का उन्होंने संकेत दिया और उसके फलस्वरूप उन्नीस सौ इक्कीस के अंदर माधव स्वरूप और दयाराम साहनी ने हड़प्पा नामक स्थल का और उसके बाद में 1922 में राखालदास बनर्जी ने मोहनजोदड़ो का और उसके पश्चात है जो 1924 में सर जॉन मार्शल ने लंदन वीकली में घोषणा की कि भारत में एक विकसित सभ्यता जिसको सिंधु सभ्यता जिसको कहा जा सकता है वो दबी पड़ी है और उसके पश्चात है वो उत्तरोत्तर है वो नए स्थल है वो प्रकाश में आते गए। चन्हूदड़ो प्रकाश में आया और उसके बाद में लोथल है, कालीबंगा है, धोलावीरा आदि अनेक स्थल है वो प्रकाश में आते हैं। तो इन विभिन्न स्थलों के उत्खनन से हमें ये जानकारी मिलती है कि ये सभ्यता है वो एक एक विकसित सभ्यता थी। लेकिन हमारे सामने ये प्रश्न उठता है कि ये सभ्यता क्या अचानक विकसित हुई या भारतीयों ने इसको विकसित किया? तो इस सभ्यता का जो ORIGIN है, इस सभ्यता का उद्भव कैसे हुआ, इसके विषय में विद्वानों के अंदर है वो दो मत हैं। एक विद्वानों का जो एक मत है उसका ये मानना है कि ये सभ्यता है वो जो विदेशी जो पुरातत्वविद हैं वो ये मानते हैं कि ये सभ्यता है वो इस सभ्यता के उदय करने का, उस, उस विकसित करने का जो श्रेय है वो मेसोपोटामिया सभ्यता को है। और मेसोपोटामिया की जो सुमेरिया सभ्यता है उन, उ, उन्होंने है वो इस सभ्यता को विकसित किया, क्योंकि सभ्यता का जो उदय है वो पश्चिम के अंदर हुआ और जो जो एक प्रकार से जो जो मेसोपोटामिया के जो लोग हैं और उनका और भारत के साथ संबंध था, उन्होंने एक प्रकार से इस सभ्यता को विकसित किया। और लेकिन इस सभ्यता को मेसोपोटामिया से उत्पन्न हम नहीं मान सकते, क्योंकि मेसोपोटामिया और जो जो सिंधु सभ्यता है उसमें काफ़ी अंतर हमें दिखाई देते हैं, दिखाई देता है। क्योंकि मेसोपोटामिया में जब हम उसका अध्ययन करते हैं तो हमें मेसोपोटामिया के अंदर है वो जिगुरात मिलते हैं, मंदिरों के अवशेष मिलते हैं, जबकि सिंधु सभ्यता के अंदर है किसी प्रकार के मंदिर का अवशेष हमें नहीं मिलता है। मेसोपोटामिया के अंदर हमें बड़े बड़े राजप्रसाद मिलते हैं, पैलेसेज मिलते हैं, शाही राजप्रसाद मिलते हैं, जबकि सिंधु सभ्यता के अंदर ऐसा कोई राजप्रसाद है, भव्य राजप्रसाद हमें नहीं मिलता है। मेसोपोटामिया की मेसोपोटामिया और जो मिस्र के जो सभ्यता की जो मृतक संस्कार विधि है उसके अंतर्गत है वो एक प्रकार से वो लाइफ आफ्टर डेथ है उसका परसेप्शन था, और उसके अंतर्गत वो बड़ी मम्मियाँ बनाते थे और एक तरह कब्रों के अंदर है वो विभिन्न प्रकार की जो सामग्री है डे टू डे लाइफ में आने वाली सामग्री डालते थे और एक तरह से मृतक संस्कार उसी तरह से करते थे कि वो मृत्यु के बाद में दोबारा जिंदा होगा और उन सभी चीज़ों का इस्तेमाल करेगा। तो वैसा मृतक संस्कार विधि है वो सिंधु सभ्यता के अंदर हमें देखने को नहीं मिलती है। सिंधु सभ्यता के जो हथियार हैं वो एक प्रकार से उन हथियारों को देखने से हमें ये मिलता है कि वो आक्रामक प्रवृत्ति के नहीं थे, वो शांत शांतवादी प्रवृत्ति के थे, जबकि मेसोपोटामिया में ऐसा हमें नहीं मिलता है। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि यहाँ की जो बन, बना, मोहरों की जो बनावट है और जो मनके बनाने की जो विधि है वो मेसोपोटामिया और एक प्रकार से जो सिंधु सभ्यता की जो मनके बनाने की जो विधि है वो अलग है। तो इस आधार पर हम कह सकते हैं कि और इस हम ये भी कह सकते हैं कि सिंधु सभ्यता की जो नगर नियोजन नगर नियोज, नियोजन था, जिसकी टाउन प्लानिंग जिसके बारे में आगे हम अध्ययन करेंगे, वो टाउन प्लानिंग है वो एक प्रकार से न केवल उस समय काफ़ी विकसित था, अपितु वर्तमान में भी है। बीसवीं शताब्दी में पेरिस के अंदर भी ऐसी टाउन प्लानिंग हमें देखने को नहीं मिलती है, वो आज भी हमारे लिए अनुकरणीय है। वैसी टाउन प्लानिंग है वो हमें मेसोपोटामिया में नहीं मिलती है। तो इस आधार पर हम ये कहें कि मेसोपोटामिया की सभ्यता या मिस्र की सभ्यता, उन्होंने जो सिंधु सभ्यता को विकसित किया, ये जो जो धारणा है वो एक तथ्यहीन है, वो प्रतीत होती है और एक विदेशी मानसिकता का परिचायक है जिन्होंने भारत भारतीयों को है वो का आकलन है वो कम किया। लेकिन ये ये जो मेसोपोटामिया और सिंधु सभ्यता में जो अंतर है, जिसमें मंदिरों की अनुपस्थिति है, राजप्रसादों की अनुपस्थिति है, मृतक संस्कार विधि में जो अंतर है, आक्रामक हथियारों की अनुपस्थिति है और जो यहाँ के जो टाउन प्लानिंग है, और उसके आधार पर हम कह सकते हैं कि जो मेसोपोटामिया है की सभ्यता ने, मेसोपोटामिया के लोगों ने है वो एक प्रकार से वो सभ्यता को एक प्रकार से सिंधु सभ्यता को विकसित नहीं किया, क्योंकि सुनियोजित नगर नियोजन है वो मेसोपोटामिया में नहीं मिलता है। यहाँ की जो ड्रेनेज सिस्टम है सिंधु सभ्यता की, वैसी ड्रेनेज सिस्टम है मेसोपोटामिया और मिस्र के अंदर नहीं मिलती है। पक्की ईंटों का प्रयोग प्रचुर मात्रा में मिलता है, जबकि मेसोपोटामिया में नहीं देखने को मिलता है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि विदेशी उत्पत्ति के जो सिद्धांत है उसको हम स्वीकार नहीं कर सकते कि मेसोपोटामिया की सभ्यता ने या मिस्र की सभ्यता है, उन्होंने है वो भारतीयों को है वो भारतीय सभ्यता को विकसित करने के अंदर वो सहायता प्रदान की। जबकि दूसरा जो सिद्धांत है कि सिंधु सभ्यता की जो उत्पत्ति है उसका जो दूसरा सिद्धांत है वो काफ़ी सही प्रतीत होता है, जिस, जिसके अनुसार भारत के अंदर है वो प्रारंभ में ही है वो जो नवपाषाणकालीन संस्कृतियाँ थी या, या पूर्व हड़प्पा, हड़प्पाकालीन जो ग्रामीण संस्कृतियाँ थी वो विकसित होकर के है वो हड़प्पा सभ्यता के अंदर विकसित हो गई। हड़प्पा सभ्यता विकसित हो गई। तो पचपन सौ ईसा पूर्व से बत्तीस सौ ईसा पूर्व के अंदर जो कृषि बस्तियाँ थी वो बत्तीस सौ ईसा पूर्व से छब्बीस सौ ईसा पूर्व के मध्य है वो आरंभिक हड़प्पा सभ्यता के अंदर विकसित हुई और उसके बाद में विकसित हड़प्पा सभ्यता है वो छब्बीस सौ ईसा पूर्व से उन्नीस सौ ईसा पूर्व के मध्य दिखाई देता है और उसके बाद में परवर्ती हड़प्पा सभ्यता वो उन्नीस सौ ईसा पूर्व से तेरह सौ ईसा पूर्व के मध्य दिखाई देता है। तो कहने का जो तात्पर्य है कि जो हड़प्पा सभ्यता है वो अचानक विकसित नहीं हुई और न ही इस सभ्यता का विकसित करने का जो श्रेय है <coughs> वो मेसोपोटामिया का है, अपितु इस सभ्यता को एक तरह से जो क्रमिक विकास है उसका परिणाम वो मान सकते हैं, क्योंकि सिंधु सभ्यता के जो विभिन्न क्षेत्रों से उत्खनन करने से जो सिंधु सभ्यता की जो सिंधु पूर्व की जो ग्रामीण बस्तियाँ मिलती हैं वो एक प्रकार से क्या है कि उनमें सिंधु सभ्यता के विकास को देखा जा सकता है। जैसे अफगानिस्तान में मुंडीगाक है, बलूचिस्तान में मेहरगढ़ है, अमरी है, कोटदीजी है, सराय खुला है, बनवाली है, सोती है जो कालीबंगा है, मिताथल है, राखीगढ़ी है आदि जो स्थल हैं जो सिंधु सभ्यता के प्राक सिंधु की सभ्यता के स्थल कह सकते हैं। तो इन बस्तियों के बस्तियों बस्तियाँ ही जो विकसित होकर के वो सिंधु सभ्यता के रूप के अंदर है वो विकसित हुई, क्योंकि सिंधु सभ्यता और इन ग्रामीण बस्तियों के अंदर काफ़ी साम्यता हमें दिखाई देती है। तो यही जो ग्रामीण जो बस्तियाँ वो नगरों के अंदर परिवर्तित हो गई, क्योंकि सिंधु सभ्यता के बहुत से स्थल हैं जैसे कालीबंगा, राखीगढ़ी, अमरी है आदि के अंदर हमें प्राक सिंधु सभ्यता के अवशेष भी मिलते हैं और सिंधु सभ्यता के अवशेष मिलते हैं। और कालीबंगा के अंदर तो सिंधु पूर्व बस्ती के अंदर हमें किलेबंदी मिलती है और बनवाली के अंदर जो एक तरह से सुनियोजित नगर नियोजना है का प्रमाण मिलता है, पक्की ईंटों का प्रयोग भी मिलता है। कालीबंगा के प्राक जो काल है उसके अंदर हमें जुते हुए खेत के जो प्रमाण मिलते हैं और मेहरगढ़ के अंदर जो हमें जो अतिरिक्त उत्पादन है उसके साक्ष्य मिलते हैं। तो इस और कुणाल के अंदर हमें एक तरह से प्रारंभिक हड़प्पा सभ्यता की मोहर भी मिलती है। तो इस इन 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 तर्कों के आधार पर हम ये कह सकते हैं कि हड़प्पा सभ्यता की उत्पत्ति न तो आकस्मिक रूप से हुई और न ही किसी विदेशी उत्पत्ति का परिणाम थी, अपितु भारतीय उत्पत्ति और क्रमिक विकास के रूप के अंदर है ये सभ्यता विकसित हुई। और सिंधु सभ्यता की जो महान जो अध्ययन करने वाले जो ग्रे, ग्रेगरी पोसेल है ने भी ये स्वीकार किया है कि हड़प्पा सभ्यता भारतीय जो जो विद्वान है, भारतीय जो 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 लोग हैं उनकी जो सोच की अभिव्यक्ति थी, न कि विदेशियों ने इस सभ्यता को है विकसित किया। जबकि हम सिंधु सभ्यता के अंदर उत्खनन से विभिन्न प्रकार के जो कंकाल है उनका परीक्षण करते हैं तो उसमें भी हमें प्रोटो ऑस्ट्रेलियाई, भूमध्य सागरीय, अल्पाइन और मंगोलियन इनके कंकाल मिलते हैं और इन कंकालों की बहुलता के आधार पर ये संभावना व्यक्त की जा सकती है कि यहाँ के निवासी है वो मूलतः भूमध्य सागरीय थे। तो इस इस आधार पर हम कह सकते हैं कि सिंधु सभ्यता की उत्पत्ति के बारे में हमने चर्चा की तो हम कह सकते हैं कि सिंधु सभ्यता है वो आकस्मिक रूप से उद्भूत नहीं हुई और एक प्रकार से नई विदेशियों ने इस सभ्यता को विकसित करने के अंदर सहायता प्रदान की या विदेशियों को इस सभ्यता को विकसित करने का जो जो श्रेय प्राप्त है, अपितु भारतीय लोगों ने ही है अपने खुद के बल पर है, अपने खुद के बल पर इस सभ्यता को विकसित किया। तो इस, इस, इस प्रकार हम कह सकते हैं कि सिंधु सभ्यता है वो न कि मेसोपोटामिया और नई मिस्र की सभ्यता के कारण है वो विकसित हुई, अपितु एक एक तरह से सिंधु सभ्यता की जो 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 ग्रामीण बस्तियां हैं वही विकसित होकर के है वो सिंधु सभ्यता की नगरीय बस्तियां हैं उसमें परिवर्तित हो गई। तो आगे इस सिंधु सभ्यता के दूसरे पहलू की चर्चा हम नेक्स्ट व्याख्यान में करेंगे। Thank you. जय हिंद, जय भारत।